दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज बात करते हैं, जैसा कि न्यूज़ में अभी चल ही रहा है कि मध्यप्रदेश सरकार किस तरह से सरकारी नौकरियों में डिले कर रही है। जब से ये सरकार बनी है जनवरी में, जैसे उसने घोषणा ही कर दी थी कि जनवरी में कि इस साल वो नई वैकेंसियाँ नहीं देना चाहता, और वो जहाँ तक इस बात को पूरी तारतम्यता के साथ पूरा सिद्ध करना चाह रहा है। जो अभी इनको क्या था, हाई कोर्ट में स्टे लगा हुआ था, सॉरी हाई कोर्ट में केस था, और उसकी बात इन्होंने 15 सितंबर को इनको अपना उत्तर देना था, लेकिन इन्होंने उत्तर नहीं दिया। तो हाई कोर्ट ने यहाँ पे ये बात कह दी है कि अगर ये तीन सप्ताह के अंदर अपना निर्णय नहीं देते हैं तो इसके बाद इसमें हाई कोर्ट का स्टे लग जाएगा, जो ओबीसी का आरक्षण दिया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं इसमें मध्यप्रदेश सरकार किस तरह से देखिए, ये कहेंगे कि अपना एक रोल अदा कर रही है कि वो कैसे डिले करती जा रही है नौकरियों को, चाहे वो एमपीएसआई हो, व्यापम हो या मध्यप्रदेश की कोई भी एग्जाम हो। जो MPPSC होनी थी आज वो अभी होता तो अभी इंटरव्यू चल रहे होते कुछ दिनों बाद, लेकिन उसने पूरा पूरा साल एक प्रकार से खाली कर दिया। और जो अभी अपने <clears throat> मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग के हेड के द्वारा कहा गया था कि इस साल को जीरो साल नहीं जाने देंगे, लेकिन मुझे उनकी बात भी तर्कसंगत प्रतीत नहीं हो रही है। तो चलिए अपन न्यूज़ पे सीधी बात कर लेते हैं कि आखिर क्यों मैं ऐसी बातें कह रहा हूँ, क्या ऐसी न्यूज़ आ गई है। <clears throat> देखिए, सीधी मैं न्यूज़ पे बात करता हूँ। ओबीसी आरक्षण के लिए हाईकोर्ट की दो टूक, उन्होंने सीधा स्पष्ट कर दिया कि अब सरकार का जवाब नहीं आया तो दे देंगे स्टे, क्योंकि सरकार ने टालते टालते 21 अगस्त को यह फैसला हाईकोर्ट ने दिया है। जो 15 सितंबर को बाद 21 सितंबर, आप न्यूज़ पढ़ लेते हैं एक बार कि 21 अगस्त को कोर्ट ने सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए तीन सप्ताह का समय दिया था, जो तारीख 15 सितंबर हमने आपको पहले की वीडियो में बताई थी। ठीक है, प्रदेश में ओबीसी आरक्षण बढ़ाकर 27 प्रतिशत करने के मामले हाईकोर्ट के निर्देश के बावजूद राज्य सरकार ने जवाब पेश नहीं किया। सोमवार को सुनवाई के दौरान, जो कल सुनवाई हुई है, acting acting chief justice R S Jha की खंडपीठ ने कहा कि दो सप्ताह के भीतर सरकार ने पेश नहीं किया जवाब, अगर सरकार नहीं देती है तो बढ़े हुए आरक्षण पर रोक लगाने का आदेश पारित कर देंगे। तो अगर ये आदेश पारित हो जाता तो फिर क्या करेगी सरकार, फिर कुछ ना कुछ। तो कहीं ना कहीं अगली सुनवाई कब है, यानी अपन को अपन को 14 अक्टूबर तक का जो 15 सितंबर वेट था उसको सरकार सरकार ने बढ़ाकर या हाईकोर्ट ने बढ़ाकर कितना कर दिया, पंद्रह चौदह अक्टूबर। कोर्ट ने सरकार को 21 अगस्त को तीन सप्ताह में जवाब पेश करने के लिए कहा था, यानी 21 अगस्त को कहा था। और इस मामले में चार याचिकाएं हाईकोर्ट में लंबित हैं। तो कहने का मतलब यह है कि सरकार खुद नहीं चाह रही है कि वैकेंसी आए, इसमें हाईकोर्ट का कोई रोल नहीं है। हाईकोर्ट तो निष्पक्ष जांच करने के लिए बैठा ही है, ठीक है, न्यायपालिका निष्पक्ष जांच करती है, लेकिन सरकार का बहुत बड़ा रोल है। और सरकार ने इस साल को पूरा कहेंगे शून्य साल अपने लिए घोषित कर दिया है। कोई भी वैकेंसी हो, एमपीएसआई हो, जिस तरह से अभी संहिता का रिजल्ट तो कुछ दिनों पहले दे दिया था, लेकिन रिजल्ट देने से होता क्या है, ठीक है, वर्ग दो का रिजल्ट रोक दिया है ना, वर्ग तीन की वैकेंसी आ रही है, किसी तरह की कोई वैकेंसी इन्होंने नहीं जारी की है। तो दोस्तों मैं ये कहना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे कि अभी जैसे मार, मार्केट की बात करें तो यहाँ पे बहुत बड़ी न्यूज़ उड़ी है कि दीपावली के बाद कहीं ना कहीं वैकेंसी आ जाएंगी। तो आप खुद सोचिए वैकेंसी कैसे आ सकती है। चौदह अक्टूबर को अभी फैसला भी हुआ नहीं है पूर्णतः। जैसा कि सरकार कह रही थी कि नहीं, मैं मेरे पास पूरे पुख्ता सबूत है और मुझे कुछ नहीं करना है, सत्ताईस परसेंट आरक्षण मैं दे सकता हूँ, इसके लिए मुझे किसी को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चौदह अक्टूबर की सुनवाई के बाद ही तो ये चीज़ निष्कर्ष निकल सकती है ना। तो यानी दिसंबर तक मैं जहाँ तक मान रहा हूँ कि दिसंबर तक कोई वैकेंसी आने के चांस नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पे न्यूज़ ये उड़ा दी गई है कि दीपावली के बाद वैकेंसी आएंगी, लेकिन वो कहीं ना कहीं बच्चों के हित में है, क्योंकि बच्चे भी ऐसे ही होते हैं कि भाई वैकेंसी आएगी तभी पढ़ाई करेंगे। तो मैं आप लोगों से यही आज फिर कहूँगा कि भ्रम में ना रहो, अपनी पढ़ाई करते रहो। कब वैकेंसी आ जाएंगी आपको भी नहीं पता, तो किसी को नहीं पता। सब ये भ्रांतियाँ उड़ा रहे हैं, कोई मतलब की बात नहीं है। सिर्फ सटीकता की न्यूज़ के साथ चलिए। जैसे अभी अगली सुनवाई चौदह अक्टूबर, चौदह अक्टूबर तक आप वेट करिए। सिर्फ आज से लगभग चौदह दिन या पंद्रह दिन ही है, उसके बाद अपन बात करते हैं कि होता क्या है आगे। लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है कि दीपावली तो छोड़िए, नवंबर दिसंबर में ही कोई वैकेंसी नहीं आने वाली। अगर आती भी है तो नोटिफिकेशन आएगा, तो पेपर फरवरी मार्च में ही जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़ जिसे, और एक और न्यूज़ इसी के साथ ये कहेंगे कि जो सत्ताईस परसेंट आरक्षण किया गया था तो उसमें ये हाईकोर्ट में याचिका लगाई गई थी कि भैया इसमें संविधान के चौदह, पंद्रह, सोलह की उपधारा चार का उल्लंघन किया गया है, जो चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर ओबीसी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत कर दिया गया था। तो दोस्तों यही बात है कि ओबीसी आरक्षण हो या कोई भी मुद्दा हो, इस समय सिर्फ हम यही कहेंगे कि इसमें भटकने की आपको लोगों को ज़रूरत नहीं है। क्या निर्णय आएगा वो सबके हित को सोच के ही निर्णय लिए जाते हैं, ठीक है। इसमें ये होता है कि आप सोचें कि सौ प्रतिशत लोगों का हित हो तो ये हम भी नहीं कह सकते। तो निर्णय क्या आएगा इसमें अपन <clears throat> ना देखते हुए, इसको ना देखते हुए अपन अपनी पढ़ाई के लिए तत्पर रहें और अपनी पढ़ाई को निरंतर चालू रखें। आज भी मैं यही कहूँगा और इसके पहले के वीडियो में मैंने यही कहा, मैंने MPPSC की स्ट्रेटजी बताई थी तो वहाँ भी मैंने यही बोला, एग्जाम क्लियर करने की रणनीति बताई थी तब भी मैंने यही कहा कि आप अपनी पढ़ाई को निरंतरता के साथ कितनी कवर करते हैं ये जरूरी है, ठीक है। ऑफलाइन क्लासेस के लिए आप मुझसे पर्सनली संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। IND ACADEMY विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हिंदी माध्यम में करा रही है। तो दोस्तों IND ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपनी तैयारी को और भी बेहतर और सटीकता दे सकते हैं। IND ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप, फेसबुक ग्रुप से जुड़ने के लिए नीचे दी गई लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.